जो भी घर से बाहर आया है उसने हीना खान के खिलाफ जहर जरूर उगला है हीना को नेगेटिव बताया है उनने विलिन बताया है ऐसा ही कुछ बंदगी कालरा ने भी किया वैसे बंदगी के केस में ये तो बहुत ओविस था लेकिन बंदगी ने ये कहा है कि हीना खान जस तरीके से उनकी आँखों में मिर्ची डाल रही थी ऐसा लगता है कि जैसे वो हीना के परसनल ग्राजस थे बंदगी ने कहा है कि वो शोक खत्म होने के बाद कभी भी हिना खान का चेहरा तक नहीं देखना चाहती उनका कहना है कि हिना उनसे बहुत जलती थी इतना ही नहीं बंदगी ने ये भी कहा है कि अगर उन्हें बिग बॉस में किसी से रिवेंज लेने का मौका मिले तो वो अर्शी खान और हिना खान से रिवेंज लेंगी वही जब रिपोर्टर ने बंदगी से सवाल किया कि किसी एक को अगर उन्हें मारने का मौका मिले तो वो किसे मारेंगी तो ऐसे में उन्होंने हिना खान का नाम लिया तो बंदगी के मन में हिना के लिए जो नफरत है उनके विक्ट होने के बाद उनके स्टेटमेंट्स के जरीए साफ साफ दिखी फाइनल काट एंटेटेन्मेंट डेस्क